बच्चों, अब हम बात करते हैं वन संसाधन के विषय में। वन संसाधन हमारे लिए कितना महत्वपूर्ण है, यदि हम प्राचीन धर्म ग्रंथों में जाएं या प्राचीन आदि काल से ही यदि हम मनुष्यों की जो स्थिति थी तब से लेकर वर्तमान समय तक बात करें तो हम देखते हैं कि हमारे जीवन के लिए वन संसाधन कितना महत्वपूर्ण है। चाहे हम आवास की बात करें, वस्त्र की बात करें, भोजन की बात करें, औषधियों की बात करें, सब कुछ तो हमें वनों से प्राप्त होता है। हम जलवायु की भी बात करते हैं तो जलवायु में भी हम देखते हैं वनों से ही मेघ बन रहे हैं और मेघ से बारिश हो रही है और बारिश से हम अपनी कृषि का कार्य कर रहे हैं और अन्न प्राप्त कर रहे हैं, अपने खाद्यान्न की आपूर्ति कर रहे हैं। हमने आज तक ना अधिक विकास कर लिया है, जिसे हम कहते हैं कि हम आज विकसित अर्थव्यवस्था के रूप में हैं। तो ये अर्थव्यवस्था भी, विकसित अर्थव्यवस्था का जो स्थान है वो हमने कैसे प्राप्त किया? इन वनों के ही माध्यम से। इन वनों से ही हमें उद्योगों के लिए कच्चा माल प्राप्त हो रहा है। हमें जीवन तो आधार ये प्रदान कर ही रहे हैं, रहने के लिए एक छत तो दे ही रहे हैं और जीने के लिए भोजन की आपूर्ति कर, कर रहे हैं। और हम ये कहते हैं वनों पर ही डिपेंड है बादलों का बनना, बहुत महत्वपूर्ण भूमिका इनकी होती है। पीने के लिए पानी भी हमें इससे ही मिल रहा है और साथ ही साथ हमारी विकसित अर्थव्यवस्था की जो नींव जिन्हें हम, जिसे हम औद्योगिकरण कह रहे हैं, तो ये उद्योगों का जो कच्चा माल है ये भी हमें इन्हीं वन से प्राप्त हो रहा है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जीवन की शुरुआत से लेकर हम जितना भी आगे बढ़ जाएं तो हम पूरी तरह से इन वनों पर ही डिपेंड हैं, इस वन संसाधन पर ही डिपेंड है। और इसीलिए तो प्राचीन समय में किसी ने कहा है कि वन जो है वो मनुष्यों का पालना है। ये आ, ये तो एकदम सत्य बात है कि ये हमारे पालने के रूप में है। अब हम बात करते हैं कि जो भारत देश है हमारा, ये पूरी वन संसाधनों के दृष्टिकोण से बहुत ही धनी है। चाहे हम अपने हिमालय पर्वतीय क्षेत्र की बात करें, पूर्वी और पश्चिमी तटीय क्षेत्रों की बात करें, हर क्षेत्र में हम देखते हैं कि जो वन है उसकी विविध अलग-अलग प्रकार की वेराइटियाँ, अलग-अलग किस्मों के जो वन हैं हमें मिलते हैं। हम बात करते हैं इनके प्रकारों पर कि कौन-कौन से प्रकार हमें भारत देश में मिलते हैं। तो पहला हम देखते हैं उष्णकटिबंधीय सदापर्णी वन।
बच्चों, नाम से ही स्पष्ट है, उष्णकटिबंधी सदापर्णी वन, जो जिस क्षेत्र में बहुत अधिक बारिश भी हो रही है, अच्छी वर्षा होती है, तापमान भी अच्छा है और जिन क्षेत्रों के जो वृक्ष हैं, जिन स्थानों के जो वृक्ष हैं, इस जलवायु के कारण सदा हरे भरे होते हैं, कभी भी अपनी पत्तियाँ नीचे नहीं गिराते, तो हम इन्हें उष्णकटिबंधी सदापर्णी वन कहते हैं। अब ये कहाँ पर मिलते हैं? तो जब हम विश्व में देखें तब आ, हम अपने विश्व में जो विषुवत रेखी वन है, जहाँ पर सूर्य का प्रकाश एकदम लंबवत होता है, वर्ष भर सीधे पड़ता है, बहुत अधिक बारिश होती है, तापमान तो अधिक होता ही है, इसलिए बारिश भी बहुत अधिक होती है और इतने घने वन मिलते हैं कि वहाँ पर आपका प्रवेश कर पाना बहुत मुश्किल होता है, दुर्गम होता है। तो कुछ कुछ जो ये उष्णकटिबंधी सदापर्णी वन है, उसकी जो किस्म है ये विषुवत रेखी वनों से मिलती जुलती है। हालाँकि ये उतनी घनी, उतना घना वनाच्छादन नहीं होता, लेकिन हाँ हम ये कह सकते हैं कि बहुत ही घना वनाच्छादन होता है। तो हम देखते हैं कि ऐसे क्षेत्र जहाँ पर पर्याप्त वर्षा हो रही है, पर्याप्त वर्षा मतलब लगभग 200 सेंटीमीटर और इससे अधिक, और इन क्षेत्रों में जो वृक्षों की ऊंचाई होती है अत्यधिक वर्षा के कारण लगभग 50 मीटर और उससे भी कहीं-कहीं पर हमें अधिक देखने को मिलती है। जब हम सदापर्णी वनों की बात करेंगे तो ये सदापर्णी वन हमें उन्हीं क्षेत्रों में मिलते हैं जहाँ पर 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होती है। हमारे भारत में ये आपके पश्चिमी तटीय प्रदेश, पश्चिमी घाट के जो पश्चिम ढाल है, जब हम पश्चिमी घाट के पश्चिमी ढाल की बात करते हैं तो हमें पता है कि जो पश्चिमी ढाल है उधर वर्षा अधिक होती है और जो पूर्वी ढाल वाला जो क्षेत्र है वो वृष्टि छाया क्षेत्र में आ जाता है, इसीलिए हम कह रहे हैं पश्चिमी घाट का पश्चिमी ढाल। इसके साथ ही साथ हमारा जो पूरा उत्तर पूर्वी पर्वतीय प्रदेश है, जहाँ पर पूर्वोत्तर राज्य की जब हम बात करते हैं उन क्षेत्रों में और हमारे अंडमान निकोबार द्वीप समूह, इन सभी क्षेत्रों में हमें उष्णकटिबंधी सदापर्णी वन मिलते हैं। ये वनस यहाँ की जो वनस्पतियाँ हैं वो बहुत अधिक विविधता और अधिकता वाली होती हैं। विविधता और अधिकता इनकी प्रमुख विशेषता होती है, मतलब यहाँ पर अलग-अलग किस्म की वनस्पतियाँ मिलेंगी और बहुत ज़्यादा सघन वनस्पतियाँ मिलती हैं। यहाँ की जो वनस्पति मिलती है वो काले रंग की और बहुत कठोर होती है। यहाँ पर आ, हम देखेंगे सदापर्णी वन है तो लताओं और झाड़ियों के कारण ये वन जो है वो दुर्गम होता है, मतलब यहाँ पर आसानी से प्रवेश नहीं किया जा सकता और इसी कारण यहाँ पर किस्में बहुत अधिक हैं, लेकिन उस आ, उसकी अपेक्षा उसका जो उतना अधिक उपयोग है वो यहाँ पर नहीं हो पाता।
जब हम मुख्य वनों की बात करें तो देखते हैं रबड़ है, महोगनी है, एबोनी है, ताड़ है, आबनूस है और बांस यहाँ के प्रमुख वृक्ष हैं। यहाँ की जो लकड़ियाँ हैं वो प्रमुख रूप से इनका जो उपयोग किया जाता है वो पेटियाँ बनाने के लिए, पैकिंग करने के लिए और प्लाई प्लाईवुड बनाने में इनका प्रमुख रूप से प्रयोग किया जाता है। हाँ, चूँकि हमने बात की थी कि ये जो वनस्पति क्षेत्र होते हैं ये भूमध्य रेखीय वन क्षेत्र की ही भांति होती हैं, लेकिन उनकी तुलना में ये कम घने होते हैं और वृक्षों की ऊंचाई भी अपेक्षाकृत उससे कम होती है। तो हमने देखा जहाँ कहीं भी अधिक वर्षा के क्षेत्र हैं हमारे, लगभग 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा वाले क्षेत्र, वहाँ पर ये सदापर्णी वन मिलते हैं। लेकिन जहाँ पर जहाँ पर भी बारिश की मात्रा कम होती जाती है तो वहाँ पर हमें अर्ध सदाबहार वन हम कह सकते हैं, ये क्षेत्र हमें मिलता है। अब दूसरा देखते हैं मानसूनी वन। मानसूनी वन मानसूनी वन जो है वो भारत के विशिष्ट वन हम कह सकते हैं और इसका जो विस्तार है वो लगभग पूरे भारत में हमें फैला हुआ मिलता है। ये लगभग 75 सेंटीमीटर जिन क्षेत्रों में वर्षा होती है, 75 सेंटीमीटर से लेकर 200 सेंटीमीटर तक के वर्षा वाले क्षेत्रों में हमें मानसूनी वन मिलते हैं। आ, ये जो आ, वन होते हैं वे विशेष रूप से, चूँकि हम मानसूनी कह रहे हैं तो आ, मानसून मतलब मौसम के अनुसार जब शुष्क मौसम होता है, जब बारिश नहीं होती है तो उस विशेष मौसम में ये जो वृक्ष हैं वो अपनी पत्तियों को पहले ही गिरा देते हैं और इसीलिए हम इन्हें उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन भी कहते हैं। आर्थिक दृष्टि से जब हम बात करते हैं तो यह वन हमारे लिए बहुत उपयोगी होते हैं। यहाँ पर बहुत अच्छी किस्म की के वृक्ष पाए जाते हैं जिनकी लकड़ियाँ जो हैं वो काफ़ी उपयोग में लाई जाती हैं और चूँकि उपयोगी इसलिए भी हैं कि ये उष्णकटिबंधीय सदापर्णी वन की भांति ये जो क्षेत्र है वो दुर्गम नहीं होते या बहुत अधिक सघन नहीं होते। इन वनों में हम आसानी से प्रवेश कर सकते हैं और इनके जो वन उत्पाद हैं उनका भी उपयोग किया जा सकता है। इसके दो प्रकार हमें मिलते हैं मानसूनी वन के। पहला है आर्द्र पर्णपाती मानसूनी वन और दूसरा है शुष्क पर्णपाती मानसूनी वन। जब हम आर्द्र मानसूनी वन कह रहे हैं मतलब वहाँ पर की जलवायु हमें आर्द्र मिल रही है। ये जो वन है यही आपको पर्णपाती और पतझड़ वन भी कहलाते हैं, क्योंकि यहाँ पर यहाँ इन क्षेत्रों में हम देखेंगे जो ग्रीष्म ऋतु के ठीक पहले ये यहाँ के जो वृक्ष हैं या वनस्पतियां हैं ये अपनी पत्तियों को गिरा देते हैं और इसीलिए हम इन्हें क्या कह रहे हैं, पर्णपाती वन।
यहाँ के वृक्षों की ऊंचाई 30 से 40 मीटर तक होती है और हमने पहले भी बात की है कि ये सदापर्णी वनों की भांति बहुत अधिक सघन नहीं होते, ना ही यहाँ वृक्षों की ऊंचाई जो है वो बहुत अधिक होती है। और इसीलिए चूँकि ये आ, हमारे सुगम्य हैं, जाने के योग्य हैं, इसलिए आर्थिक दृष्टिकोण से ये वन हमारे लिए बहुत उपयोगी होते हैं। चूँकि हम आर्द्र क्षेत्र की बात कर रहे हैं तो ये वन 100 से दो सौ से 200 सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्रों में मिलते हैं। ये आ, भारत की हम बात करें तो ये वन गंगा की निचली और मध्य घाटियों में, साथ ही साथ आपका जो पूर्वी तटीय मैदान है वहाँ पर पाए जाते हैं। मतलब आपका छत्तीसगढ़ हो गया, हम पूर्वी उत्तर प्रदेश की बात करते हैं, उड़ीसा हो गया, आंध्र प्रदेश है, महाराष्ट्र है, कर्नाटक की हम बात करें या केरल, ये सभी क्षेत्रों में हमें आर्द्र मानसूनी वन देखने को मिलते हैं। यहाँ के जो प्रमुख वृक्ष जो हैं, साल, सागौन है, आंवला है, नीम, आम और चंदन यहाँ पर विशेष रूप से मिलते हैं। और साथ ही साथ अन्य वृक्ष में हम देखें या वनस्पतियों में तो गुलर है, जामुन है, रीठा है, बेर, पलास, ये सभी हमें मिलते हैं। सागौन लकड़ी से तो हम सभी परिचित हैं क्योंकि ये फर्नीचर बनाने के लिए बहुत ही उपयोगी होती है और चंदन की लकड़ी भी हमें पता है क्योंकि ये बहुत ही सुगंधित होती है। तो ये जो क्षेत्र होते हैं ये आर्थिक दृष्टिकोण से बहुत ही उपयोगी हैं। फिर हम इसका दूसरा प्रकार देखते हैं, शुष्क मानसूनी वन या शुष्क पर्णपाती मानसूनी वन। ये वन जो होते हैं ये ग्रीष्म ऋतु के आरंभ से ही अपनी पत्तियां गिरा देते हैं। जहाँ पर कृषि भी कृषि भूमि का विकास किया जाना होता है, ऐसे क्षेत्रों में इन वनों को काटा भी गया है। ये वन हम यहाँ पर वर्षा की बात करें तो लगभग 50 से 100 सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्रों में इस प्रकार के वन हमें मिलते हैं। ऐसे वन हम आर्द्र मानसूनी वन की जब बात कर रहे थे तो ये हमें पूर्वी क्षेत्र में, तो जहाँ पर भी आपको आर्द्र मानसूनी वन मिलते हैं उसके पश्चिमी भाग में या पश्चिम की ओर ये वन जो है वो पाए जाते हैं। क्योंकि हम देखते हैं यहाँ वर्षा की मात्रा जो है वो पूर्व से पश्चिम की ओर कम होती जाती है। पूर्व से पश्चिम की ओर कहाँ पर कम होगी? जब हम पूर्वी तटीय क्षेत्र की बात करेंगे। और जब हम पश्चिमी तटीय क्षेत्र की बात कर रहे हैं तो हम देखते हैं कि यहाँ पर पश्चिम से पूर्व की तरफ जो है वो वर्षा की मात्रा कम होती जाती है। जब पश्चिमी घाट या पश्चिमी तटीय भाग को देखते हैं तो इसका पूर्वी पश्चिमी भाग जो है वहाँ पर बहुत अधिक वर्षा होती है और जैसे ही हम इसके पूर्वी ढाल के सहारे जाते हैं तो देखते हैं वर्षा की मात्रा जो है वो क्रमशः कम हो जाती है क्योंकि यहाँ पर वृष्टि छाया क्षेत्र होता है।
ये जो वन है, ये आपके पंजाब, हरियाणा, पूर्वी राजस्थान दक्षिणी उत्तर प्रदेश की हम बात करें या आपका पश्चिमी मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक और गुजरात, इन क्षेत्रों में देखने को मिलते हैं। तो पंजाब, हरियाणा ये क्षेत्र ऐसा है कि जैसे ही बंगाल की खाड़ी वाला मानसून जो है आगे बढ़ता है तो ये जैसे जैसे पूर्व से पश्चिम की तरफ़ बढ़ता जाता है तो यहाँ पर भी बारिश की जो मात्रा है वो कम होती जाती है। इसीलिए ये जो शुष्क पर्णपाती वन है, ये हमें इन क्षेत्रों में देखने को मिलते हैं। यहाँ के जो प्रमुख वृक्ष की हम बात करें तो यहाँ पर आम, जामुन, महुआ है शीशम जो है वो प्रमुख वृक्ष है और अन्य वृक्ष में भी हम देखते हैं रीठा है, बेर, खजूर और अमलता और नीम प्रमुख रूप से पाए जाते हैं। फिर तीसरा वर्गीकरण हम देखते हैं मरुस्थलीय वन। नाम से ही स्पष्ट हो रहा है, ये भारत उन क्षेत्रों में हमें मिलेंगे जहाँ मरुस्थल होगा, जहाँ बारिश की मात्रा बहुत कम होगी। और इससे भी आप बहुत अच्छी तरह परिचित हैं कि हमारे भारत में मरुस्थल कहाँ पर है। विशाल थार का मरुस्थल हमारे राजस्थान में। या हम ये कह सकते हैं इस टाइप की जो वनस्पति है जहाँ पर बहुत ही कम बारिश, लगभग 50 सेंटीमीटर से भी कम वर्षा वाले क्षेत्रों में हमें ये इस प्रकार का जो वन है वो मिलता है। क्योंकि इन इस टाइप के जो वन होते हैं यहाँ पर हम देखेंगे कि वर्षा की कमी हो जाती है, इसलिए यहाँ पर वर्षा की कमी के कारण जो वहाँ के वृक्ष हैं वो पत्तियाँ वहाँ पर हमें पत्तियाँ जो है वो बहुत कम मिलेंगी और छोटी मिलेंगी और साथ ही साथ कांटेदार भी होती हैं। ये हमें प्रमुख रूप से पंजाब, राजस्थान, मध्य प्रदेश और ये तीनों ही जो क्षेत्र हैं प्रमुख रूप से राजस्थान का हम देखेंगे तो राजस्थान का भी पश्चिमी हिस्सा और पंजाब के जो ऐसे हिस्से और गुजरात के ऐसे हिस्से जहाँ पर 50 सेंटीमीटर से कम वर्षा हो रही है, उन क्षेत्रों में हमें ये मरुस्थलीय वन जो है वो देखने को मिलते हैं। इसमें प्रमुख वृक्ष हैं आपके बबूल, नागफनी, रामबास या खेजड़ा, खैर, खजूर, ये जो है प्रमुख वृक्ष हैं और इनका प्रयोग ईंधन की लकड़ी के रूप में प्रमुख रूप से किया जाता है और खजूर को हम देखते हैं कि खजूर से गुड़ बनाया जाता है। अब चौथा प्रकार है आपका डेल्टाई वन। जब हम डेल्टाई वन की बात करेंगे तो ये भी नाम से स्पष्ट हो रहा है, डेल्टाई क्षेत्रों में हमें देखने को मिलता है। चाहे हम अपने गंगा, यमुना, महानदी, कृष्णा, कावेरी, ये सभी जो नदियाँ हैं, जो इनके डेल्टाई क्षेत्र हैं, दलदली भूमि वाले भाग होते हैं, वहाँ पर हमें डेल्टाई वन पाए जाते हैं और यहाँ पर प्रमुख रूप से मैंग्रोव वनस्पतियाँ जो हैं वो देखने को मिलती हैं। इसीलिए हम इसे मैंग्रोव या फिर ज्वारी वन भी कहते हैं। इन वनों की जो लकड़ियाँ हैं ये हम अधिकतर आर्थिक दृष्टि से यदि हम बात करें तो ये नाव बनाने के काम आती हैं। अगला हमारा वर्गीकरण है पर्वतीय वन। तो हम देखते हैं जैसे जैसे हम पर्वतों में ऊंचाई की ओर बढ़ते जाएँगे तो पर्वतों में ऊंचाई की ओर बढ़ बढ़ते जाने से उसमें तापमान और वर्षा संबंधी भिन्नता हमें देखने को मिलती है। तो तापमान भी क्रमशः कम होता जाएगा, वर्षा की मात्रा में भी अंतर आते जाते हैं। तो हम पर्वतीय क्षेत्र की पर्वतीय क्षेत्र के निचले हिस्से से लेकर ऊपरी हिस्से तक की बात करें तो वहाँ पर हमें उष्णकटिबंधीय से लेकर अल्पाइन तक की वनस्पतियाँ मिलती हैं। और इसे हम आगे तालिका से देखते हैं कि हमारे आ, हमारे भारत में जो हिमालय पर्वतीय प्रदेश है वहाँ पर किस किस प्रकार की वनस्पतियाँ मिलती हैं। हिमालय के पर्वतीय वनों में हमें ऊंचाई के आधार पर भिन्नता मिलती है।
फिर से।
पूरा हमने बात की थी हिमालय के पर्वतों पर अलग अलग ऊंचाई पर अलग अलग प्रकार के वन हमको देखने को मिलते हैं। ये हमको उष्णकटिबंधीय से लेकर अल्पाइन वनस्पतियों तक का क्रम हमें मिलेगा। तो वो इस प्रकार है, वनों के प्रकार कौन से होंगे और प्रमुख वृक्ष वहाँ कौन से मिलेंगे, इस पर हम बात कर लेते हैं। इस तालिका से आपको स्पष्ट हो रहा होगा ऊंचाई जहाँ पर शून्य से लेकर 1200 मीटर तक है, वहाँ पर उष्णकटिबंधीय सदापर्णी वन और प्रमुख वृक्ष उन वनों में दालचीनी, चंदन, खैर, सेमल, लारेल, साल और सारजू। जहाँ पर 1200 से 2400 मीटर की ऊंचाई मिलती है, वहाँ पर सघन तराई वन और उपोष्ण कटिबंधी पहाड़ी वनस्पतियाँ मिलती हैं। और इसमें प्रमुख वृक्ष होते हैं जो सदाहरित बाज, चेस्टनट, चीड़, लताएँ और अलग-अलग टाइप की जो झाड़ियाँ और बाँस के वृक्ष। फिर 2400 से 3600 मीटर की ऊंचाई पर जाने पर हमें अल्पाइन वनस्पति और शीतोष्ण कटिबंधीय वन मिलेंगे। इसके निचले भाग पर चौड़ी पत्ती वाले ओक, लारेल, बर्च और एल्डर मिलते हैं और इससे अधिक ऊंचाई पर जाने पर सिल्वर फर, पाइन, स्प्रूस और और अधिक ऊंचाई में हम जाएँगे तो शंकुधारी वन हमें देखने को मिलेंगे।
3600 से 4800 मीटर की ऊंचाई पर उच्च अल्पाइन वन मिलते हैं और इसमें प्रमुख वृक्ष हैं शंकुधारी वृक्ष जो पाइन है, स्प्रूस और फर, इस टाइप के वृक्ष हमें मिलेंगे। और 4800 मीटर से अधिक की ऊंचाई में जाने पर हमें किसी भी प्रकार के कोई वृक्ष नहीं मिलेंगे, क्योंकि ये हिम रेखा से ऊपर आ जाता है, जहाँ पर हमेशा बर्फ़ आच्छादित या ये क्षेत्र बर्फ़ से ढका हुआ रहता है। भारत में वनों का वितरण देखते हैं। हमारे भारत में सात सौ बावन दशमलव तीन लाख हेक्टेयर भूमि, जो कि उन्नीस दशमलव चार सात प्रतिशत है, इतने क्षेत्र पर वनों का विस्तार है। और प्रति व्यक्ति वनों का जो औसत है, ये हमें यहाँ पर शून्य दशमलव दो हेक्टेयर मिलता है। और वनों का वितरण भारत में बहुत असमान है। यदि हम प्रादेशिक वनों के वितरण की बात करेंगे तो इसे प्रमुख चार वर्गों में हम विभाजित कर सकते हैं, जैसा आपको तालिका से स्पष्ट हो रहा होगा। पहला है पर्याप्त वन भूमि वाले राज्य, नंबर टू है आवश्यकता के अनुरूप वन वाले राज्य, और नंबर थ्री आवश्यकता से कम वन वाले राज्य, और नंबर फोर है अल्प वन भूमि वाले राज्य। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पर्याप्त वन भूमि वाले राज्यों पर। इस वर्ग के अंतर्गत ऐसे राज्य आते हैं जहां पर कुल भूमि में 50 प्रतिशत से अधिक वनों का विस्तार मिलता है। इसमें हमारा द्वीप समूह, जिसमें अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, यहाँ वनों का प्रतिशत 86.2 परसेंट, पूर्वोत्तर राज्यों में मणिपुर 67.5 परसेंट, अरुणाचल प्रदेश 61.9 परसेंट, त्रिपुरा 61.0 परसेंट, मिजोरम 80.5 परसेंट और उत्तरांचल 63 परसेंट शामिल हैं। नंबर टू जो इसका क्लासिफिकेशन है उसमें हम देख रहे हैं आवश्यकता के अनुरूप वन वाले राज्य। हमारे पर्यावरण को संतुलित बनाए रखने के लिए कुल भूमि के लगभग 30 प्रतिशत क्षेत्र पर वनों का होना बहुत आवश्यक है। और भारत में 30 प्रतिशत से 50 प्रतिशत वन भूमि वाले राज्यों के अंतर्गत हमारा छत्तीसगढ़ है 46 परसेंट, मेघालय 41.1 परसेंट, दादर और नगर हवेली 41.2 परसेंट, असम 39.1 परसेंट, हिमाचल प्रदेश 38.1 परसेंट, उड़ीसा 38.3 परसेंट, सिक्किम 36.3 परसेंट और मध्य प्रदेश 35.1 परसेंट इसके अंतर्गत शामिल हैं। तीसरा आपका वर्गीकरण है आवश्यकता से कम वन वाले राज्य, जहां पर 30 प्रतिशत से भी कम भूमि क्षेत्र पर वन का विस्तार मिलता है। इसमें लगभग 20 परसेंट से तीस परसेंट वाली जो वन भूमि वाले क्षेत्र हैं वो शामिल हैं, जिसमें केरल है 28.9 परसेंट, गोवा और दमन दीव में 26.1 percent, Andhra Pradesh 23.0 percent, Karnataka 20.1 percent और महाराष्ट्र शामिल है, जहाँ पर 20.8 परसेंट वन भूमि का विस्तार है। चौथा वर्गीकरण है अल्प वन भूमि वाले राज्य। इसके अंतर्गत उत्तर प्रदेश है, जहाँ पर 17.4 परसेंट, नागालैंड, तमिलनाडु और बिहार में 16.8 परसेंट, पश्चिम बंगाल 13.5 परसेंट, गुजरात 10.0 परसेंट, जम्मू कश्मीर 9.4 परसेंट और राजस्थान 9 परसेंट, पंजाब 5.2 परसेंट और हरियाणा शामिल है, जहाँ पर 3.1 परसेंट भूमि पर वनों का विस्तार है। देश के लगभग 50 परसेंट जो वन हैं वो प्रायद्वीपीय पठार और पहाड़ियों के अंतर्गत मिलते हैं और 20 परसेंट जो वन है वो हिमालय के पर्वतीय प्रदेशों में, 12 परसेंट जो वन है उनका विस्तार हमारे पूर्वी घाट और तटीय प्रदेशों में है और 10.5 परसेंट वन जो है वो पश्चिमी घाट और तटीय प्रदेश में और बचा हुआ 7.5 परसेंट जो है वो उत्तरी मैदान में विस्तृत है। अब हम अपने भारत देश में जो वन संसाधन है इसकी प्रमुख समस्याएँ देखते हैं कि कौन-कौन सी समस्याएँ हैं। तो प्रमुखता से यदि हम बात करें तो ये जो पाँच समस्याएँ हैं, पहला आपका वृक्षों की अंधाधुंध कटाई, फिर वनों में आग लग जाना, वनों के क्षेत्रफल में लगातार कमी होना, पर्यावरण असंतुलन और अन्य समस्याएँ जैसे मानव के स्वास्थ्य और उसकी कार्य क्षमता पर प्रभाव या प्राकृतिक संसाधन से संबंधित जो समस्याएँ हैं ये प्रमुखता से मिलती हैं। तो पहले हम देखते हैं वनों की अंधाधुंध कटाई। आपको पता है जैसे जैसे हमें स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद से ही हम बात करते हैं तो हम लगातार लगातार विकास की बात कर रहे हैं और विकास का मतलब है हमारा नगरीकरण और औद्योगिकरण। तो नगरीकरण हो रहा है, इसका मतलब कि बड़े-बड़े आवास, बहुमंजिला इमारतें बनाई जा रही हैं, उद्योगों की स्थापना की जा रही है, सड़कें, पक्की सड़कों का निर्माण किया जा रहा है। तो इन सभी के कारण हम क्या कर रहे हैं, वनों को साफ करते जा रहे हैं, वनों की अंधाधुंध कटाई करते जा रहे हैं। और ग्रामीण क्षेत्रों में भी हम ये समस्या भी देख रहे हैं कि पक्के भवन या पक्के मकान जो है उनके निर्माण के चक्कर में हम वहाँ पर भी जो वन क्षेत्र मिलते हैं उनकी कटाई करते जा रहे हैं। तो अधिकांश जो हमारी भूमि है ये नग्न भूमि के रूप में, या हम ये कहें कि वनस्पति विहीन हमें देखने को मिलती है। और ये अभी आज हमारी वर्तमान की एक गंभीर समस्या है जिस पर सबको चिंतन करना जो है वो बहुत आवश्यक हो जाता है। दूसरा देखते हैं हम वनों में आग लगना। चूँकि ये दोनों तरीके से होता है या दोनों कारणों से होता है, प्राकृतिक कारणों से भी और मानवीय कारणों से भी, और इन दोनों ही कारणों से वन जो है वो जलकर खाक हो जाते हैं। फिर हम देखते हैं वनों के क्षेत्रफल में कमी। अभी हमने बात की थी कि कृषि भूमि का जो विस्तार है, है ना, इसके कारण और उद्योगों के विस्तार के कारण, लगातार उद्योगों के स्थापित होने के कारण और आवासीय स्थान इन इनके बढ़ने के कारण वनों के जो क्षेत्रफल हैं उनमें लगातार कमी आती जा रही है, क्योंकि हम वनों को ही साफ करके इन आ, सभी का निर्माण कर रहे हैं। अगली हमारी समस्या है पर्यावरण असंतुलन की। चूँकि हमने बात की थी कि हमारे पर्यावरण संतुलन के लिए ये एक स्टैंडर्ड है कि लगभग जो कुल भूमि है उसके 33 प्रतिशत हिस्से पर या 33 प्रतिशत भाग पर वन होने चाहिए। लेकिन जब हम भारत की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि हमारे भारत में लगभग 22.9 प्रतिशत भूभाग पर ही वन है और वनों की कमी के ही कारण वायुमंडल में गैसों का संतुलन बिगड़ गया है और ये हमारी जो ओजोन परत है उसके क्षय के रूप में हम देख रहे हैं और साथ ही साथ ग्लोबल वार्मिंग की समस्या के रूप में ये सामने आ रही है। अब इसके अलावा अन्य समस्याओं में हम देखते हैं वनों की कमी के कारण औद्योगिक प्रदूषण भी तेज़ी से बढ़ता जा रहा है। अगर हम वन लगाएंगे तो ये उन उद्योगों से होने वाले जो प्रदूषण है, दूषित गैसें जो उसमें से निकल रही है उसको ये अपने में ऑब्जर्व कर लेंगे और हमें अच्छी गैसें जो हैं वो देंगे और पर्यावरण में एक बैलेंस या संतुलन स्थापित करते हैं। और इन्हीं के कारण इनके कट जाने से हम कहीं देखते हैं कि चूँकि असंतुलन हो रहा है, पर्यावरण में इम्बैलेंस की स्थिति हो रही है, इसलिए वाष्पीकरण संबंधी समस्या, बारिश के अनियमितता की समस्या जिसके कारण कहीं सूखा और कहीं बाढ़, ये वाली जो समस्या है ये भी उभर कर आ रही है। तो ये हो गई हमारे पर्यावरण संबंधी समस्याएं। अब हम ये देखते हैं कि इसके संरक्षण के लिए हम क्या-क्या कर सकते हैं। वनों के संरक्षण के लिए या वन संसाधन के संरक्षण के लिए सबसे आवश्यक है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में अधिक से अधिक वृक्षारोपण का कार्यक्रम चलाएं, वृक्ष लगाएं। जितने वृक्ष हम काटते हैं उससे 10 गुना हम वृक्ष लगाएं।
वनों की कटाई पर रोक लगाई जाए, जो हम विकास की आड़ में, विकास की बात करके अंधाधुंध वृक्षों को, वनों को साफ कर रहे हैं, इस बात पर रोक ली रोक लगाई जाए, जिससे हम वन संसाधन का संरक्षण कर सकते हैं। साथ ही साथ वनों को आग से हमें बचाना चाहिए, तो इसके लिए जो भी प्राकृतिक और मानवीय कारण जिम्मेदार हैं उन पर हम रोक लगा सकते हैं या उनकी आवृत्ति हम जो है कम कर सकते हैं। परिवहन मार्गों का विकास करके, वानिकी कार्यक्रम, विभिन्न प्रकार के शासन के द्वारा वानिकी कार्यक्रम चलाकर हम वनों का विकास कर सकते हैं। और सबसे आवश्यक और अनिवार्य बात हम कहते हैं कि वन संरक्षण के प्रति लोगों में जागरूकता का होना अति आवश्यक है, आवश्यक है, क्योंकि जब तक आप और हम जागरूक नहीं होंगे तब तक कोई भी शासन के द्वारा जो कार्यक्रम चलाए जाते हैं या लोगों के द्वारा जो कार्यक्रम चलाए जाते हैं उसकी सफलता पूर्णतः आप और हम पर डिपेंड करती है। जब तक हम जागरूक नहीं होंगे तब तक हम वन संसाधनों का या वनों का संरक्षण नहीं कर सकते। तो आप और हम जागरूक होकर ज़्यादा से ज़्यादा वन लगाएं, वनों की कटाई पर रोक लगाएं, जिससे हम अपने पर्यावरण में एक अच्छा संतुलन जो है वो स्थापित कर पाएं।